नमस्कार दोस्तों, आज मैं बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल के photo और video को कैसे hide कर सकते हैं, यानी सिक्योरिटी लगा सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के। फ्रेंड, ये बहुत ही आसान तरीका है, कोई भी 10 साल का बच्चा भी कर लेगा, इसलिए आप तो कर ही सकते हैं। बस आपको करना क्या है कि video को पूरा देखना है, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, तो आप फिर बोलिएगा कि not working या काम नहीं कर रहा, ट्रिक अच्छा नहीं है। तो video को वो लास्ट तक देखिएगा, एक ही रिक्वेस्ट है, ठीक है। और फ्रेंड, जैसे आप एप्लीकेशन से अगर करते हैं, कोई भी एप्लीकेशन, बहुत सारे एप्लीकेशन है, तो उसमें hide करते हैं या सिक्योरिटी सेट करते हैं और एप्लीकेशन को कोई डिलीट कर देता है, तो उससे क्या होता है ना फ्रेंड कि आपका photo या video hide hide नहीं रह जाता। तो फ्रेंड चलिए बिना लेट के video को स्टार्ट करते हैं। गाइस, मैं आज अभी दिखाऊंगा कि आप photo और video को कैसे hide कर सकते हैं और कैसे अनहाइड कर सकते हैं, मतलब आप छुपा भी सकते हैं, ला भी सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ दिखाता हूँ। सबसे पहले फाइल मैनेजर में जाना है और मैंने जिस photo को hide किया उसको मैं अनहाइड करके दिखाता हूँ। सबसे पहले इसी प्रकार से आपका video भी अनहाइड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए इसको हम देख लेते हैं कि ये photo है, ठीक है। आप ये photo बैक जाइए और इसको क्लिक करके लॉन्ग प्रेस कीजिए और यहाँ मोर में आइए, थ्री बिंदु पे, और रीनेम में देखिए फ्रेंड यहाँ है। उसके बाद जो है ये जो था तीन वाला, ये तीन वाला जो है, ये तीन तीन चार अक्षर है, इसको आपको एडिट करके यहाँ जेपीजी लिख देना है, जेपीजी इस प्रकार, क्योंकि photo में जेपीजी ही रहता है। अगर video है तो यहाँ आपको लास्ट में तीन अक्षर जो आप मिटा के, जो आप मिटा के कीजिएगा, एम पी फोर मिटा के आप जो भी आपका पासवर्ड रहेगा उसको हटा के फिर को आपको रिटर्न करने के टाइम ये वाला लिखना है, ठीक है। उसका बाद ओके कर देना है। उसका देखिए आपको रिटर्न करके दिखाते हैं, चलिए यहाँ पे, और देखिए ये photo आ गया है। और ये photo को मैं फिर से नहीं करूँगा, मैं एक video को कर लेता हूँ और video को दिखा देता हूँ कि किस प्रकार आपको hide करना है video को। चलिए ये वाला video को लॉन्ग प्रेस कीजिए, फिर मोर में जाइए, मोर में जाने के बाद रीनेम कर दीजिए। रीनेम देखिए ये एम पी फोर है, उसको तीन, तीन डिजिट ही आप छेड़खानी कीजिएगा। और मैंने पासवर्ड यहाँ, आप कुछ भी पासवर्ड रख सकते हैं, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कीजिएगा जो आप कोई नहीं जाने। उसके बाद ये इसको ओके कर देना है। और फ्रेंड सर्च करने टाइम याद रहे कि आपको पासवर्ड याद रहना चाहिए, यानी आप जो रीनेम किए हैं यहाँ तो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड दीजिएगा ताकि ये hide हो गया। अनहाइड करने के लिए सिंपल सा फिर से जाना है और जो आप पासवर्ड दिए उसको हटा के एम पी फोर कर देना है, ठीक है। Thanks for watching.